प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी के अगवाई में केंदर की NDS सरकार के दूसरे कारेकाल का 21 जुलाई को 50 दिन पूरे हो गए मोधी सरकार 2 ने कामकाज समालते ही सब का साथ, सब का विकास और सब का विश्वास का नरा दिया था और उसी नरे के तहट फिलाल देश का कामकाज चल रहा है 50 दिन पूरे होने पर सरकार का दावा है कि इन शुरुवाती दिनों में देश के हर वर्ग, हर तब के, हर खशित्र के विकास के लिए तेजी से काम हुआ है आज देश की बात में परताल होगी सरकार के पहले 50 दिन के कामकाज की जानेंगे अपने वादों पर कितना खरा उतर पाई है मोदी सरकार टू, कामकाज किस दिशा में जा रहा है और अभी क्या कुछ किये जाने की दरकार है लेकिन सबसे पहले ये रिपोर्ट देखिए, लोटेंगे तो मेहमानों का एक पैनल होगा हमारे साथ जिसके साथ करेंगे चर्चा देश की बात मैं नरेंद्र दामोदर्दास मोदी दुबारा सत्ता सम्हालते ही मोदी ने विकास की गाड़ी का गियर भी बदल दिया पहले दिन से ही भारत ने विकास की वो रफ्तार पकड़ी जो उसे 5 प्रिलेन एकॉनमी की ओर तेजी से ले जा रही है इस रा में मोदी ड्राइविंग सीट पर है और सफर है पूरा देश विकास की इस गाड़ी में मोदी ने सबसे पहले सबका साथ सबका विकास और सबके विश्वास का इंधन डाला सफर लंबा है लेकिन शुरुवात मजबूर सरकार को यकीन है कि देश जल्दी ही विश्व गुरू के मुकाम तक पहुँचेगा हम सबने मिल करके 21 वी सदिय में हिंदुस्तान को नहीं उचाईयों पर ले जाना है कोई पीछे नहीं रहना जाईए कोई इस विकास जाता हमें छुट नहीं जाना चाहिए और सबका साथ सबका विकास और अब सबका विश्वास यह हमारा मंत्र है मोदी सरकार के पहले 50 दिनों का विश्लेशन करें तो उनमें चुनोतियों से नेपटने के लिए स्पष्ट विजन के साथ ही मजबूत एक्शन भी नजर आते हैं कामगाज समालते ही प्रष्ट अधिकारियों को जबरन विटार्मेंट दिने का फैसला हो या कैबिनेट की पहली बैठक में अलपसंख्यक कल्यान और सुरक्षा बलों के परिवारों की चिंता कश्मीर पर काम समालते ही एक्शन मोड में पैसले लेने हो या अलगाव वादियों को अलग थलग करने की शाहनीती बजट में किसान कल्यान की बाते हो या गरीबी दूर करने के कदम सरकार का दावा है कि हर मोचे पर मोदी सरकार की जोली में कुछ नकुछ उपलब्धी जुड़ी है मोदी सरकार के पहले 50 दिन का रिपोर्ट कार डगते हुए केंद्रिय मंत्री प्रकार जावडेकर ने कहा कि सरकार ने हर वर के कल्यान के लिए फैस्ट लिये है जो संकल पत्र भारतिय जनता पार्टी ने लाया था उसका भी आमल का खाका तयार हुआ है और इसलिए एक स्पीड, स्केल और स्कील ये तीनों का दर्शन इस 50 दिन में दिखा है सरकार टूब के पहले 50 दिन अभी मोदी सरकार की कामकाज का ट्रिलर है अगले 5 साल में चुनौतिया भी कहीं है आर्थिक तरक्की के लिए विकास को दो अंकों मिले जाने की चुनौति हो या अतंकवाद से मुक्ति की देश में रोजगार के अफसर बढ़ाने की बात हो या बढ़ती आबादी के हिसाब से बहतर शिक्षा और स्वास्तिकी या फिर 2022 तक किसानों की आए दुगनी और सबको घर देने जैसे लक्षनों को पूरा करने की जिम्मेदारी काम अभी बाकी है मोदी को पिछली बार के मुकाबले इस बार जादा बड़ा बहुत मिला है जाहिर है ऐसे में अकांक्षाएं दिम्मेदारियां बहुत जादा है सवाल उठता है कि पहले 50 दिनों में क्या सरकार जर्नता की उम्मीदों पर खरी उतर पाई क्या सरकार सही दिशा में आगे बढ़ रही है क्या कश्मीर मोर्चे पर शहनीती से कोई स्थाई समाधान निकल पाएगा क्या आर्थिक मोर्चे पर लोगों की चिंताएं दूर होंगी क्या रोजगार बढ़ाने के उपाए काफी हैं इन्ही सब मुद्दों पर होगी देश की बार चलिए तो पहले 50 दिन का गुणा गणित क्या निकला और बही खाता जो सरकार ने अपने बजट को नाम दिया था उसी बही खाते के लिए आज बात करेंगे सरकार का बही खाता पहले 50 दिनों का कैसरा इस पर करेंगे चर्चा और इस चर्चा के लिए हमारे साथ मेहमानों का खास पैनल मौझूद है सबसे पहले आपकी चर्चा आज की जो चर्चा है उसमें शामिल मेहमानों का आप से परिशे करा देते हैं हमारे साथ हैं विजय सोनकर शास्त्री जी जो की प्रवरिश प्रवक्ता है बीजेपी के शास्त्री जी बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे साथ है अमलेंदू उपाध्याय राजनेतिक विशलेशक है अमलेंदू जो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे साथ है सुनित चोपड़ा जी जो की नेता हैं CPM के, बहुत बहुत स्पागत है सुनीत आपका, हमारे साथ है जाने माने पत्रकार और संपादक नवोदे टाइम्स अकुष श्रिवास्तव, बहुत बहुत स्पागत है अकुजी आपका, हमारे साथ है देश के जाने माने पत्रकार, वरिश पत्रकार अनिल आ निउ इंडिया बनाने की सही राह पर है पहले 50 दिन के हवाले से आपको जो भी इस पर अपनी राय है वो हमें दर्ज करानी है फेस्बुक पर अगर आप हैं तो अनलाइन पर जाएं हाँ या ना यस या नो में अपने जवाब दें और अगर ट्विटर पर हैं तो एड़ दरेट जी बिसनिस हमारा ट्विटर रैंडल है इस पर येस ये नो हाँ ये ना में अपने जवाब दें आपकी जो भी राहे आएगी उसे हम शामिल करेंगे शो के आखर में कोशिश करेंगे इस पर विशलिशन भी अगर हो सके तो जो भी आपकी राहे आएगी उस है कश्मीर समस्या का स्थाई समाधान निकालना है ये ऐसे कुछ विजन हैं जो सरकार ने देखे हैं सरकार ने देश के सामने रखा है लेकिन इनको इन विजन को पूरा करने के लिए जो एक्शन होता है और अग्रेजी में कहावत भी है ना के एक्शन विजन इस जिस पासि तो क्या वो जो विजन है उसके पीछे आपको एक्शन नजर आया या अभी कहीं कमीरा गंदग रही है आपको तो वाल जी ये सरकार ने जिस तरीके से आते ही काम करने की प्रक्रिया शरू की है वो निश्य दूरूप से एक सकारात्मक है और कहीं पे भी किसी भी इसतर पे खात ओरते संसत अधस्त के इसतर थे फिर उसके बाद और सीरे काम पे लगने की बात ही और वो नजर भी आया है पचास दिन के शुरुआती दोर में ऐसा नहीं कहीं पहले कभी देखा गया कि एकदम से फैतले होने लगे एकदम से चीजें सामने आने लगी लेकिन इस सरकार ने ये पहल ये अच्छी की और आते ही सबसे पहला जो किसानों के सम्मान विद्धी सब के लिए कर दी गई सभी किसानों के लिए कर दी गई शमीकों के लिए कुछ फैसले हुए और भी फैसले ऐसे हुए जिस से ऐसा लगा कि सरकार जिस काखा गा में है वो का उसके लिए बहुत महत्पूर्ण है किसान है उसमें कश्मीर उसके लिए है और कश्मीर में तो जिस तरीके का काम हुआ है या ये कहिए जो अमेशा ने जिस तरीके के काम की दिशा तैकी है उससे एक कहीं ना कहीं जो डंडे का असर मैं शब्द जरूर गलत थोड़ा इस्तमाल कर रहा हूं लेकिन जान बूच करके सत्ता में अगर आप रहते है तो उसका रुआब जब तक काम नहीं रहता तब तक चीजें होती नहीं हैं और वो कश्मीर में होता हुआ नजर आ रहा है लोगों में थोड़ा डर हुआ है लोगों में एक सहभागिता बड़ी है और ये जब दोनों चीजें साथ चलती हैं तो बहुत सारी चीजें होती है इसके अलावा भी अगर आप देखें इतिफाक से अंतराश्टी मोर्चे पर हमें सफलताएं मिली हैं, लगाता लेसी सफलताएं मिली हैं और आज जो सफलताएं मिली है चंद्रेयान के जाने की ये भी अपने आप में सरकार के हिस्से में जुड़ेगी चाहे वो एक सतत प्रक को काम करने के लिए जुड़ जाने के लिए कहा है और उत पे लगातार ये ऐसाद दिलाने की कोशिश की है कि उनकी निगरानी ही हो रही है उससे चीजें रास्ते पे चल रही है ये जरूर है कि लगाई बहुत लंबी है पांच ट्रिलियन डॉलर का जो लच है ये आसान नहीं लेकिन पांच ट्रिलियन डॉलर की तरफ जो रास्ता ही बिल्कुल जी जो रास्ता अख्तियार किया है क्या हम उसकी तरफ बढ़ रहे हैं आने लानन मैं आउँगा आउंगा आपके बास आने लानन 50 legitimate डॉलर की अर्थववस्ता का सपना जो देखा है दानमत्री नरेंदर म फोकस रहा है और जिस विजिन के साथ आऊगे भढ रही है सरकार जो एक्षनलाइज कर रही है उस विजिन को क्या आप उससे संतुष्ण है सही दिशा में जा रही है सरकार जिसमें आप आंक्लिंट कर सकें, कि एक सरकार ने बहुत अच्छा कर दिया हाँ अकुजी ने ठीक है एक ब्लूपिंट आगे आया है तो ब्लूपिंट उसी की कॉंटिनिउशन है जो 2014 से चल ला था और दूसी बात यहा कि कश्मीर की बात मैं करूँ से पहले एक और बात मैं कहूंगा कि यह मोदी जी और उनकी टीम इसमें बात में बहुत सक्षम है किस तरह से एक्टिवेट करके रखना है अपने अपने सब लोगों को गौर्मेंट को पार्टी को तंत्र को किस तरह से महौल बनाना है और उसको मुतवातर बनाए रखना है तो वो उन्होंने चेश्टा निपन है यहां तक कश्मीर की बात आपने कही कश्मीर में एक जो एक सोची समझी नीती सरकार की पहले भी रही है एक स्ट्रॉंग आर्म टैक्टिक्स है उनकी कुदरती बात है वो होनी भी चाहिए जो भारत की सौबरेनेटी को चैलेंज करे उसको टैकल वैसे ही किया जान कुछ होता है अब कली की बात लीजी आप गवर्नर जैसे कॉंस्टिशनल अपद्प को संभाले हुए आदमी उन्होंने वानन वानन में टर्रिस को एक लिगल जामा पहना दिया टर्रिस को कहा कि जो करप हैं उनको मारी है भाई आपके पास तंत्र है तो मुझे समय नहीं आ सब्सक्राइब कर दें करॉप्शन होगी हर प्लिटिकल पार्टी में होगी हर सरकार में होगी मैं नहीं कह रहा हूं इस बात को लेकिन यह कह दना एक कॉंस्टिशनल ओधे पर रहने वाला हो भी जम्मू किश्मिर जासे संसेटिव स्टेट्स पे प्रेजिट्ट्स रूल है इस वकत वही मुख्यमंतरी है इस वकत उनका यह कहना कि टेर्रिस उन लोगों को मारें जो फैमिलीज है रूलिंग फैमिलीज रही है दो तीन पार्टी जो नहों ने सब का सब तबाही की है तो मुझे लगते है किसम से वह वहां के जो टेर्रिस हैं उनका होसला बढ़ाया ह उन्होंने उनको लेजिटिमेस ही परदान कर दी है यह वही प्लिटिकल पार्टी यह अच्छी है बुरी है जो ने अच्छे बुरे वक्त में पीक मिलिटेंसी में प्लिटिकल प्रॉसेस को सस्टेन किया कुर्बानिया दी उन सब के वरकर मरे तो कहीं ना कई कन्फूजन जो है न ये मुझे अभी भी नजर आ रहा है चीक है विजए शोनकर शास्त्री से पूछ लेते हैं ये confusion आखिर क्यूं है क्शमीर पर थोड़ा सब बात करेते हैं overall development पिर भी हम बात करेंगे लिकुन कशमीर कशमीर का बात अनेल आनंद कर रहे हैं विजए शोनकर शास्त्री ये confusion क्यों clarity क्यों नहीं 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 देखिए इस अंदर में गवर्नर साब ने खुद ही इस पश्ट किया था उन्होंने कहा था कि मैं गवर्नर की हैंसियत से नहीं बलकि हम अपने विक्तिगत हैंसियत से मैं ये बात क चाहता हूं क्योंकि उन्होंने खुद अपनी ही बातों मैं अपनी स्टेट्मेंट पर अगर पूरा स्टेट्मेंट आनिला नान जी पढ़ देखे हूं तो वो कहेंगे उनको समझ में आएगा कि उन्होंने ये कहा कि मैं constitutional post पर हूं संबेधानिक पर मैं हूं इसके बाद भी मैं personal अपने capacity में अगर मुझे करना होगा तो मैं ये निड़न ले रहा हूं और निड़न क्या है क्या नहीं उसको सही या गलत में नहीं बताना चाहता हूं बस एक clear करना चाहता हूं लेकिन मैं जरूर यहां आज हम लोग यहां पर अपनी सरकार की 100 दिन आज पूरे हुए ह और बहतरीन दिन पूरे हुए है यह हम कह सकते हैं कि यह जो 50 दिन आज हमारे पूरे हुए है इसमें वह blueprint है जिसको आगे आने वाले समय में हमें complete कर रहा है देखिए हमारी सरकार की एक खाशित है हमारी सरकार पहले तो समझ्याओं को पहचान करती है फिर उसको देश को मुझे देश पूरा और इसके बाद उसका समाधान भी देती है और इसी लाइन पर चलते हुए आज जो हमारे 50 दिन पूरे हुए है उसमें जो उपलब्दियां हुई है उनका एक बलंबी सुची है उस सुची को अगर मैं पढ़ना चाओं तो बिल्कुल वो सुची है हमार लेकिन चुनौतियां भी आई है और मैं आर्थिक मोर्चे पर मैं पिछली बार जो जुबानी चुनौतियां जुबानी चुनौतियां इसलिए बोलूँगा क्योंकि वो चुनौतियां धरातल पर कई नजर नहीं आई लेकिन विपक्ष की ओर से आपको चुनौतियां जरू कर सकुछ चीज़ को तो ने बिलकुल आप ठीक कह रहे हैं देखिए पहला तो यही कि हमारी सरकार ने यह पॉश्ट रूप से और हमारे प्रदान मंत्री जी ने एक तरह से अपने जो मैकनिस्जम है उसमें यह घोशना कर दिया एक तरह से फिक्स कर दिया कि हम हमारी एकोनोमी हम इसको convert करते हैं इसको 5 trillion में पहुचाना चाते जो अभी बरतमान समय में 2 trillion में है ऐसे में अब अगर हम यह destination करते हैं कि हमें इतना चलना है तो उस चलने के लिए क्या process होगा क्या strength होगा कितनी हमको ताकत की जरूरत होगी कहां कहां सुधार की जरूरत होगी यह सब चीज के लिए मैं इतना जरूरत आना चाहूंगा कि जैसे स्रम के स्रम सुधार के मामले में जो एक निड़ लिया गया वो उसी दिशा में 5 trillion की दिशा में जैसे 44 हमारे हां एक तरह से स्रम कानून हुआ करते थे जी उनको minimize करके उनको 13 में ला करके और फिर उस पर एक bill पास किया है जो एक तरह से देखा जाए तो ये स्रम के संदर्व में जो तमाम कठिनाईया हैं उनका समधान होगा और 5 trillion जो हमारी economy है उसको आगे बढ़ाने में जबर्जस्त को सहयोग करने में शिद्ध होगी 5 trillion dollar की economy बनने के लिए आपको थोड़ा सा market को भी समालना पड़ेगा बजट में आप लोगों ने सुपर इच टैक्स लगाने का एलान किया विदेशी निवेशक डरे हुए है तब से market लगातार तीन दिन से गिरा हुआ है जुलाई में अकेले जुलाई में 7712 करोड रुपे निकाल लिए विदेशी निवेशकों ने और अब तक कि एक रिपोर्ट में पढ़ रहा था 12 लाग करोड रुपे का नुकसान ओचुका निवेशकों को और अगर market इस तरह से negative react करेगा आपके फैसले पर तो 5 trillion dollar economy में थोड़ा सा आपको नहीं लगता है कि एक बड़ा रोड होती हैं लेकिन अगर आप पिछले हमारे पांच वर्सों के कारेकाल को देखें तो यूपीए government में हमारी economy की क्या हिस्तिती थी हम हमारी economy का जो GDP था हम चार साड़े चार तक पहुंच चुके थे और इतना गिर गया था लेकिन हमारी सरकार आई हम लोगों ने इसको संभला और इसको साथ साड़े साथ पौने आड़ तक हम लोग आड़ तच किया है यहां तक पहुंचाया डबूल किया और वह और आईसी इस्तिती में जब सब कुछ चोपड़ था और इतना ही नहीं केवल हमारे देश की economy नहीं थी बलकि विश्व की economy का भी कमोबेस वही हालत था लेकिन इसमें भी हमें रास्ता निकाला आप कहरें ओवर और जो ग्रोथ है उसमें एक अच्छी तस्वीर मोधी सरकार सामने लेकर आईए ठीक है सर आउंगा आँगा सुनी चोपड़ा बहुत देर से आथ उढ़ारे में पहले उनी के पास जाऊंगा सुनी चोपड़ा लाज तन्तर की आप लोग कल्पना करते रहें वामपंती धल अगर उस पर सरकार अगर आगे बढ़ रही है तो फिर भी विरोध क्योंकि इस बात का विरोध है सर कहां आगे बढ़ रही है सबसे पहले तो पेट्रोल की कीमत बढ़ी डीजल की कीमत बढ़ी सबसे जादा ये किसान इस्तमाल करता है उसको इसमें से क्या मिला दूसरी चीज जो आपने कही कि शेर माकित में बारा लाख करोड लॉस हुआ है इसमें 10 में से 9 कंपनियें डाउन गई है 60 पिसदी 10 पिसदी डाउन गई है एक तिहाई 20 पिसदी डाउन गई है इसको तुमें कंगाली कहूंगा इसके साथ साथ लेकिन सर सूपर रिच टैस लगाया है अमीरों पर टैक्स लगाया है इसकी वकला तो आप लोग करते थे कि अमीरों पर टैक्स बढ़ाया जाए अगर उसके कुछ रिपकर्शन्स दिख रहे हैं मारकेट में तो भी आपको दिक्कत है गरीबों को क्या दिया आपने बीच में मत बोलिये मैं नहीं बोला था जब आप जूट बोल रहे थे नहीं सर ये मेरा सवाल है सर तो आप ये समझ लो सुनी जी मैं मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ बिजली जो है उसकी कीमत बढ़ी है हाँ ठीक है दिपत जो बिजली बढ़ी है कीमत पंजाब में 22 को उसके उपर आंदोलन होगा इसी तरह उत्तर प्रदेश में ये कह रहे हैं किसानों को हमने दिया है सबसे पहले तो जो नरसंगार हुआ है उसका कोई मुकाबला नहीं है इन्होंने पुलिस और अड्मिनिस्ट्रेशन को इस्तमाल करके गरीबों को बेदखल करने के लिए हत्याएं की है और वहाँ पर प्रियंका गांधी भी गई वहाँ पर टीमसी भी गए सबसे पहले और हमने देखा है उद्र क्या हुआ है गरीबों के उपर तो चक्की चला रहे हैं ये ये गरीबों की बात करते हैं और उनकी हत्याएं निर्मम तरीके से पूरे देश में हो रही हैं बचे बिहार में मर रहे हैं हस्पतालों में गोरकपुल में मर रहे हैं तो क्या हो रहा है क्या मिल रहा है अब ये जुम्ले भी नहीं चलेंगे विदेशी जिसको आप कहते हैं वहाँ से पैसा आएगा आपने आज जो चंदरायन भेजा है उसमें अमरीका का एक हिस्सा उनके काम का हिस्सा मुफ्त में भेजा है अमरीका को आप दान दे रहे हैं गरीबों से आप ले रहे हैं आप कर क्या रहे हैं किसका विकास हो रहा है ठीक है शास्त्री जी आपको जवाब देना चाहेंगे ये बार बार सुई जो है ये बार बार सुई जो है उत्तर प्रदेश में जो कानून विवस्था पर आजकल सवाल उट रहे हैं उसको लेकर आ रहे हैं मॉब लिंचिंग को लेकर जो सवाल उट रहे हैं उस पर आपको लगातार विपक्ष गेर रहा है इसका जवाब आप किस तरह से देंगे और मैं अपनी जेश वस्ती के पास भी आऊंगा ऐसी सवाल के साथ लेकिन पहले शास्त्री जी का कमेंट दे लेते हैं देखे माव लिंचिंग तो एक तरह से देखा जाए यह तो दुर्बागी पूर्ड घटना है मैं इसकी निंदा करता हूँ और अरे प्रदान मंत्री जी ने आनेको बार इसको गलट ठराया उन्होंने यहां तक कहा कि इस तरह की घटनाओं को देश शिकार नहीं करता है और ज जो सो काड लोग हैं जो सो काड लोग है ये लोगों को मा लिंचिंग है उत्तरपते इसमा दिखाई ने आप इस तरह से डिरेक्ट वो मत करिए वार सर आप अपनी बात रखने के लिए दूसरी बी तरही पर अपना सकते हैं सुनी थीक है पहले सुन लीजे शोपर सुनी आप सही बोल ला हैं देश देख रहा है मैं इतना जरूर बोलना चाहता हूं कि इनको मॉब लिंचिंग की अगर बात करेंगे अन्य जगहों करते हैं यह केरल में और बंगाल के क्यों नहीं करते हैं बंगाल में जिससे असी लोगों की हत्या की गई मॉब लिंचिंग नहीं है किया इनके लिए मॉब लिंचिंग के लिए गुड मॉट लिंचिंग और बैड मॉब अब निजे शबस्ति, आप निजे शबस्ति, जिसने केजरी वाल को थपड मारा था, उस तक को आप लेके गए थे बंगाल, क्या कहरे हैं? कर चैंट साब, पचास दिन के काम काच्ष पे बात कर रहे हैं, पेट्रियोन गया था है, आप निजे शबस्ति, जवाल राइट होई है, आप यह बोल चुक है, बार बार, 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 क्यों बोलड़ रहे हैं? आपको समझ में आ रही है कि नहीं बात कि आप अपनी बात दोहरा रहे हैं आप अपने आपको कम से कम इस उमर में मतलब मुझे लगता है कि आदमी भूल जाता है लेकिन इतना भी मतभूली है कि आप दो मिनट पहले जो बोला उसी को बोले जा रहे हैं पहली बात मैं दिपक की फोटो लगा करके कहा कि ये देखो कश्मीर में मानवदिकारों का हननुरा ये जूट ऐसे ये जूटे ऐसे एक बात दूसरी बात सबसे महत्वपूर्ण बात जो है आज बिजनस टैनल होने के बावजूद हमें क्या समझना चाहिए कि इस बार पारलेमेंट में पिछले 20 सा सबसे ज़्यादा काम हुआ है बिल पेश हुए बिल पास हुए एक बात दूसरी बात एक तरफ फाईव ट्रिलिन एकॉनमी की बात हो रही है दूसरी तरफ हर घर में पानी पीने का पानी उपलब दो सके इसकी बात भी है यह जो वेलफेर एस्टेट प्लस एक स्ट्रॉंग इकॉनमी यह जो एक भारत वर्ष या किसी भी बेहतरीन लोगतांत्रिक देश में होना चाहिए वो विजन सामने आया है तीसरी बात में जो कश्मीर की नीती के बारे में कहीं किसी तरीके का कौई किसी भी तरीके का कोई अब दूविधा है जिन जो लोग अब तक जिन वाज़े खटकटाते थे और करते जाओ चलो हमने बात नहीं करनी आज वो लोग कह रहे हैं कि हमसे बात तो कर लो यह फरक 50 दिन का इस सरकार के 50 दिन का फरक यह है कि आज वो इधर से उधर से 10 तरीके से कह रहे हैं कि हमसे बात तो कर लो अंतराश्ट्री इस तर पर जिस तरी भायाले में कुल भूशन के साथ हमने जो एक नैतिक विजय पाई है वहाँ पर और पाकिस्तान को यह मानना पड़ा कि इसको कॉंसलेट देना पड़ेगा यह अंतराश्टी इस तरह भारत की प्रतिष्ठा जिस लेवल तक जिस इस तरह तक जिस गती से बढ़ी है वो पहले पचास दिनों में अपनी जेश अवस्ती और मैं जब जो मेरा बुन्यादी सवाल था जो बाकी विपक्षी दल्बी जिन पचास दिनों में को अगर कोई मुद्दा बना पाए हैं तो वो मॉब लिंचिंग को और उत्तरप्रदेश की कानून विवस्था को बनाए गय देखिए जो विदियायव ने सिफारिश किया जिस कानून की एंटी मॉब लिंचिंग के प्रती मैं बिल्कुल इस बात को कह रहा हूं कि मॉब लिंचिंग और जो भी इस तरीके की घटना में इन्वाल होता क्योंकि बहुत सारी स्थितियों में मुझे इस बहुत सारी घट जाने की बात कही गई और बात में मालूम चला कि यह तो जूटा था पुलिस उसमें आए अंतता आपको पुलिस और न्यायले पर भी ही भरोसा करना पड़ेगा और बहुत सक्थ कानून बनना चाहिए ताकि जो सही लोग हैं जो इस सरकार की और इस देश की छवी को खराब करना चाहते हैं उनका पर्दाफाश हो सके यह बहुत जरूरी है और जहां तक उत्तर वदेश में सामानित है जो सामानिय जनता उसकी कानून विवास्था में उसकी ज़्यादा आथा बढ़ी है जो तरीके से पहले इस्तितियां थी उससे बहुत बेतर हुए यह जो सोन हो सकती है पुलिस चार शीड डाइल करके उनको दिल्वाए लेकिन सुनी च्पढ़ा की जो सिंगल ट्रैक है happily नो गोहना के बारे में कभी नी बोलते वो नंदीग्राम और संगूर के बारे में आप तो वो अमेरिका की भी बढाई करने लगे हैं कही बार वह बहुत जाला बार अमेरिका की जो अधसर रिपोर्ट अती है अधसर PS बारत के खिलाफ रिपोर्ट आयो तो उस पर सुनी चोपड बहुत है जुझे झॉलिका नहीं है अमलेंदू मैं आपके पास आना चाहूँगा पहले 50 दिन में हमने सरकार के कामकाज की जलक तो देखी एक तरफ 50 दिन सरकार ने पूरे किये हैं दूसरी तरफ सर राहुल गांदी के स्तीफे को भी 50 दिन से जादा हो गए हैं देश की सबसे पुरानी पॉलिटिकल पार्टी विपक्ष का सबसे बड़ा चेहरा वो अभी नेतरत्व विहीन है ऐसे में हम सरकार के कामकाज की अगर समीक्षा, विशलेशन, समालोचना, अलोचना करें और उसमें कांग्रेस एक नेत्रत वहीन कांग्रेस हमारे सामने हो तो सर ये भी तो एक लोटनतर के लिए दुखत स्थिती है कहा है विपक्षिक्सपत पिछले 50 दिनों में नहीं देखिए पिछले 50 दिनों में ठीक है आपकी बात से मैं इत्फाग रखता हूँ कि विपक्ष जुए है वो डिमोरलाइज है काफी जादा इसमें कोई शक नहीं है लेकिन इन 50 दिनों में ही विपक्ष जुए उठकर के तंके खड़ा भी हुआ है अब जैसे सोनमद्द की घटना हुई और इस तरीक से प्रियेंगा गांती गई निकल करके तो इस सरकार को बेफुट पनाना पड़ा पहले तो रोक लिया था कि आपको नहीं जाने देंगे राद भर लोके रखा दिन भर लोके रखा उसके आफिस सरकार प्रशास ने जो था खुद ले करके गया ठीक है उस पर आप लोग राजनीती के लोग हैं राजनीती करेंगे उस पर लेकिन घटना का अंजार क्यों एक विजन भी तो आना चाहिए ना जैसा विजन सरकार का है वैसा विपक्ष का भी आना चाहिए किन मुद्दों पर आलो उचना होगी किन मुद्दों पर सरकार को नूए बचास दिन निए जैठी कर दिना तो दो इस पर ज़्यादर बात dor passe लिए यह और कि तो budget में कहां से पैसा आएगा, कहां खर्चोगा, कितना बचेगा, कितना क्या होगा, सब होता है, लेकिन ये budget कुछ बताता ही नहीं है, खाता ना भही, भही है बस, लाल रंगी भही है, आ गया, सरकार ने बता दिया कि यह है, हो गया अससे ताम, ये पहली सरकार है, जो से याद है, अगर कोई जो है पारी पैसा निकालेगा, तो आप इस पर 2% टेक्स लगा देंगे, इससे क्या होगा, अनतरिया क्या निकलेगा, गरीब आत्मी को तो एक करोड का नहीं है, भार उसा किसमे बढ़ेगा, गरीब आतमी, गरीबी हटाओ नारा वाले, गरीबी हट निक्ता कर रहे है, इससे उस पर संकाली स्क्रूल में ब़हां को तो आपके पचास नहीं है, तो आप कशमीर की बात कर रहे थे, कि 50 दिन में कशमीर में बहुत बढ़ा क्रंतिकारी पर पतना आ गया, मैं ये समझ नहीं पा रहा हुँ, कि पिछले पाँ सालों में ऐसा क्या ह पछले 5 सालों में आपके सरकार थी आपके पिछले ग्रहमंती बहुत कमझोर थे यह पिछले पिछले कि अपने पिछले नाकारापन था तो भाई पहले तेया आपने पिछले पांच सालों में क्या है, पिछले पांच सालों में पिछले पचास सालों में भारत की अर्थ में रस्थाज ने जितनी उनती नहीं करी, उतनी दो पांच सालों में कर ली, टू पॉइंट सेवन ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच गई, इस साल के अंद तक त्री प्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगी ये पिछले 5 साल में हुआ है सरकार का ये दावा है जो पिछले 50-55 साल में नहीं हुआ थोड़ा सा जो चुनौतियां है और चुनौतियां वो ऐसी चुनौतियां जिसको सरकार ने खुद अपना लक्ष बनाया है 2022 तक आपको किसानों के आई को दोगुना करना है 2022 तक हर घर को गैस बिजली कनेक्शन देना है हर आपको महया कराना है घर महया कराना है 1.95 क्रोड आपको घर बनाने ये सरकार ने लक्ष तेह किये हैं हर घर तक अब तो साफ पेजल का भी लक्ष रख दिया है 24 तक इन लक्षियों को पूरा करने में अभी कौन सी चुनवतियां बाकी हैं लेकिन की जो ख्षेत्र हैं जिन पर अभी सरकार को काम करना होगा देखें आप ये ध्यान रखिए कि जो ये सब जो लक्ष आपने बताए हैं ये सब लक्ष जो हैं फाइव ट्रिलियन डॉलर की एकॉनमी से जुड़े हुए हैं इनकी कुछ सामाजिक मूल हैं और एक कुछ आर्थिक मूल हैं लेकिन जो इस समय सबसे बड़ा लक्ष रख दिया फाइव ट्रिलियन डॉलर का उसके लिए जो होना चाहिए जिस तरीके से मार्केट क्रेश करना है लगाता जिस तरीके से सुपर रिस्ट्रेक्स जिस से मातर बारा हजार करोड आने थे वो अगर बारा लाग करोड में बदलने जा रहा है तो खतरनाक है इस पे सरकार को निश्चित रूप से एक पुनर विचार करना चाहिए और अगर हो तो बातशीत करके पुनर विचार करने वैपारियों से दिंदर साहूसे से ताकि वो नहीं हो जहां तक बाकी जो चीजे लक्ष है उसमें ते किसानों का लक्ष शायद सबसे मुश्किल के विक्री तक का कोई सिस्टम बहुत बड़ा सिस्टम तयार नहीं होता हो देश में तब तक बहुत मुश्किल काम है इसका आधा भी अगर तयार हो जाता है तो मैं समझूगा सही रास्ते पर सरकार है जो आसान काम नहीं है जहां तक मकान मनाने की काम है या घर-घर जल दे पहुचाने का काम है ये अपेक्षाकरत आसान है लेकिन इससे बड़ी चीज है परस्प्षनल जो चेंज होने चाहिए उस पे बहुत बड़ी निगाह रखनी होगी मोधी सरकार को अगर परस्प्षनल चेंज में जो आपका नारा है सबका साथ सबका विकास और सबका बड़ी च्छती होगी देश को तो ये एक बहुत बड़ी बात है और इसके लिए केन सरकार को पकाईदा साधवी निरंजनों से बचना होगा प्रग्या ठाकुरों से बचना होगा और जो ऐसे देता है उनसे बचना होगा ताकि वो कोई ऐसी बात ना कहने पाएं जिससे सर कारवाई करनी है आपके कड़क सवाल के जवाब में है कड़क कारवाई करनी वहां ततकाल की जाए आखिर ऐसा क्या है कि शीला दिक्षित के निधन पर के दो घंटे के अंदर ही प्रधान मंतरी पहुंच जाते हैं उनके हां समवेदना व्यक्त करने सोनिया गांदी भी दे कर सकता कि कहीं आप लेक करें जहां पर भी हो जैसे भी हो जतनी जल्दी रियाइट कर सकें यही काम अगर उसी दिन कर दिया जाता कि उनको अच्छे से मतब लोगों को सानुवोत ही दे दी जाती जिए और उनको एक मान दे या जो एक आपको पैसा दिया जाना है अठारा ल कि निगरानी के लेविल पे काम नहीं हुआ तो बहुत मुश्किल होगी आगाज तो अच्छा है अंजामे बहतरी की दूआ हम कर सकते हैं जो मैं कर रहा हूं अगाज तो ठीक है आगाज तो ठीक हुआ है लेकिन अजाम तक की मामला पहुचे अनिल अननन्द आप किस तरह से रेट करेंगे और फिलाल जिन चुनौतियों की हम बात कर रहे हैं उन चुनौतियों में आपकी फेरिस्ट में कौन सी ऐसी चुनौतियों जिन पर अभी सरकार को काम करना होगा चाहे वो फाइव ट्रिलिन डॉलर एकॉनमी के मोड़चे पर हो आतंगवाद मु पर रहे यह उनकी मंचा है यह उनकी चाहत है वो है एकनामिक सेनेरियो एकनामिक सेनेरियो इस नौट लुकिंग अप और इसका एक उधारन हमारे सब के सामने है जिसन बजट आया और बजट की तारिफ तो हुई लेकिन उसी दिन से ना शेर मार्केट देख रहा ऊपर ना इप्यायर ना वागी देख रहा ना यह देख रहा है जब तक एकनामिक सिτयirk soldering नहीं होगा सरकार अपनी गलतियां माननी चाहें सरकारें वह भी अच्छी होते हैं जो काम तो करते हैं काम ये भी सरकार कर रही है सरकारें वो जादा अच्छी होती हैं जो कोर्स क्रेक्शन भी करें जो अपनी गलतियां भी मानें पब्लीक ली ये कह देना कि जो हमनें कह दिया वो परमात्मा की महर हो गई परवचन हो गया वचन हो वो गलत होता है तो कोर्स क्रेक्शन करना पड़ेगा तब ही आप किसान की आए दुगनी कर पाएंगे अगर एकानुमी नहीं उठी तो आप रोजगार कहां से देंगे जो आपने इतना बड़ा वादा किया है तो मुझे लगता है कि इस आने वाले वक्त में एकानुमी को संभालना, संभारना, उसको बढ़ाना यह सब्चे बड़ा चैलेंज होगा उसके लिए जैसे कि अधी गादरे गादरेई साब ने कहा जो बहुत बड़े कप्तान है इंडस्टी के अगर सोशल सिस्टम सोसाइटी ठीक नहीं रही तो कोई पैसा नहीं लगाएगा तो यह बहुत बड़े चैलेंजिस होगे सरकार के सामने उझे लगता है सरकार को गंबीरता से इसको लेना चाहिए और नारे गड़ने से अब आगे चलना चाहिए उन नारों का implementation भी हो और realistic terms में हो यह बहुत जरूरी है बागी सरकारे काम करते हैं काम हुए हैं उनके credit भी मिला है मिलना भी चाहिए उनका हाक होता है अर सरकार का उसमें कोई दोरा है नहीं लेकिन कहीं ना कहीं जो lose ends हैं उनको पहचानना बहुत जरूरी होगा अन्य था हवा में बातें करने में पांच साल और निकल जाएंगे जो काम हुए है उसको सिद्रड करें, फॉंडेशन को और मजबूत करें और रियलिस्टिक टर्म्स में बात करें ठीक है, शास्तिरी जी हमने डे वन से देखा प्रदान मंत्री नरेंदर मुदी ने किस तरह से स्ट्रॉंगली सामने आकर कुछ चीजों को डिसाइड किया कि वो किस तरह से काम करेंगे, उन्होंने ताकीद किया, आपने तमाम मंत्रालें को प्रोफेशनलिजम की उन्होंने बार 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 बात किया और अभी तो इस मौनसून सतर में हमने देखा कि प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी बहुत नाराज थे कैसे सामन जिससे बैठाएगी सरकार निपार? ने देखे दोनों पत्रकार जो चिंता व्यक्त कर रहे हैं, मैं मानता हूँ कि वो इस देश के नागरिक हैं, आदर्स नागरिक हैं और उनको चिंता करनी चाहिए लेकिन मैं उनको ये आफस्वस्त करना चाहता हूँ, कि पहले ही दिन से जो हमारे प्रदान मंत्री जी ने और मिलकर के सारे मंत्रियों ने जो एक determination दिखलाया, वो इस बात के लिए सिद्ध करता है, कि आने वाले समय में जो कुछ भी होगा, जो लक्ष रखा गया है, उसको पूरा किया ही जाएगा, देखिए, ये मोदी जी के बारे में अब पूरा देश नहीं, दुनिया में भी ये अब एक तरह से जाना जाता है, कि मो मोदी जी पर भरोशा किया है देश ने, आजादी के बाद अगर मोदी जी पर भरोशा किया गया है, तो यह याद लाल बहादुर सास्त्री का दिखलाता है, जब लाल बहादुर सास्त्री जी ने कहा था, कि हमें एक वक्त का खाना छोड़ देना चाहिए, इसे बहुत सारे लोगों के और भी पेट भर सकते हैं तो देश ने छोटे-छोटे बच्चों ने ये नीड़े लिया था और सोमार को खाना छोड़ दिया था ऐसा ये हुआ था मोदी जी ने भी इसी तरह का विश्वास पैदा किया उन्होंने कहा और करोड़ों लोगों ने अपनी सबसीडी इत्यादी को छोड़ा मोदी जी ने जो कहा अभी तक उसको निभाया उसको पूर्ण किया है और आगे भी अगर उन्होंने फाइप टिलियन का जो तैंक कर दिया है तो वो भी होगा अभी जैसे किशानों के बारे में जो बहुत सारे प्रस्ना है सबका उत्तर मुझे नहीं लगता कि आप देने का आउसर देंगे लेकिन एकाख मुद्धे पर मैं जरूर बोलना चाहूंगा किशानों के बारे में जो बात किया गया ये सबसे सेंसिटी बात कही गई कि ये 2022 तक उनके आई को दुगना कैसे किया जाएगा देखिए पहले ही दिन 24 सुत्री कारिक्रम तैंक कर लिए गये और इतना ही नहीं उन 24 सुत्री कामों पर सुत्री जो एक मैप था उत पर काम भी प्राराम कर दिया गया और इतना ही नहीं 10,000 किशानों को का एक और्गनाइजेशन बना करके एक तरह से उसको एक एक और्गनाइजेशन का रूप दे करके उसके मादेम से काम कैसे शुरू किया जाए ये भी करना शुरू कर दिया है और अगर पिछले पांच सालों को अगर आप देखेंगे तो उन पांच सालों में सरकार ने किसानों के केवल उनके हल्थ की बात नहीं किया बलकि उनके शुएल जो भूमी है उसके भी हल्थ के बारे में काम किया है और भूमी सुधार पर काम किया है इस तरह से जो सरकार ने पिछले पांच वर्सों से काम किया और आने वाले 2022 का जो डेस्टिनेशन तैंक किया कि हमको किसानों को डबुल आई तक पहुंचाना है तो वो शेतर में ऐसा नहीं कि चुप चाप बैठी सरकार है बलकि एक कदम इसलिए एक एक चीज को बड़े ध्यान से तयार किया गया है और उसमें कोई कमी नहीं चोड़ी गई है हाँ एक मुते पर और मैं चर्चा करूँगा आपने भी दिपक जी ने बोला मैं भी उन लोगों में था जब उन्होंने कहा कि आप गैस के अपने जो आपका उसें सबसिडी है उसको वापिस कर दी गरीबों के लिए और मैंने कर दी लेकिन देखा क्या उसके बाद मैंने देखा कि गैस के सिलिंडर महँचे हो गए और गरीब जो थे वो खरीद नहीं पाए और जहां तक सबसिडी का सवाल है ब्लैक में भिक रही है तो मेरे को समझ आ गई कि ये सब बक्वास है गलत बात है और इनके लिए बिल्कुल ये गलत बात बुल रहे है गैस कही भी ब्लैक में नहीं मिल रहा है अगर ये जवरजस्ती सरकार के ओपर ठुपना चाते तो ठुपना है लेकिन ये बात गलत है गलत बाता है कि गैस ब्लैक में मिलती है और कितने लोगों ने गैस वापिस कर दी और आप पता है आप राजनितिक सेक्टर के महाँ तो पुल बेक्ती है आप बताईए कि कहां पर गैस ब्लैक में विक्तरा है आप बताईए कि कहां गैस ब्लैक में विक्तरा है एक जगे का नाम बताईए मैं बता रहा हूं क्या बात करते हैं आप गोड़गाओं में तो घर घर गैस पहुंचाया जा रहा है हंडेट परसेंट हो रही है और अम जुट और आप बहुत सही बोल रहे हैं आपके सच्चाई को मैं प्रणाम करता हूँ जो कि गई बाते करी नहीं सकता है पिले तो लोगों ने विश्वास को दिया। तत्काल सारे भी आरोपियों को अरिश्ट किया जाता है कंपेंसेशन दिया जाता है उनकी प्रॉपर ट्रीटमेंट की बेवस्था की जाती है धायलों को अलग से उनकी बेवस्था की जाती है मृत्कों को अलग से उनके परिवार पर संबेदना दिया जाता है और इसके बाद भी अगर ये कहा जाता है कि वहाँ की प्रशासन काम नहीं कर रहा था पुलिस प्रशासन और तमाम बाते अगर पुलिस प्रशासन अस्थानी प्रशासन की अगर गलती नहीं थी शास्त्री जी तो फिर वहाँ पर वहाँ पर जो पुलिस अधिकारी हैं उनको क कुई नहीं लंबित किया गया जो प्रशासनिक अधिकारी उनको क्यू नहीं लंबित किया गया गलती तो अन लोग की थी ना उन लोग एन information gathering नहीं की intelligence की दिख्कत थी बीठवल्दा ने अपना कांधंग से नहीं किया पुलिस अधिकारियों ने अपने काम धंग से नहीं किया सर इतना बड़ा हाथसा हुआ है उस पर आप इस तरह से बच के तो नहीं जा सकती है सरकार इस पर सवाल दो उठेंगे मैं हाथसा के बात की बात कर रहा हूँ उसके पहले के इंटेलिजेंस रिपोर्ट या इस सपर में बात नहीं कह रहा हूँ और जमीन विबात था इसलिए मैं कह रहा हो कि वहाँ पर जिस से लोग जाते हैं जिस तरह से पॉलिटिकल परेटन करना beads अगर उसको जाएज माना जाता है तो देश में जाएज माना जाए पर हकीकत तो यह है कि वहाँ पर प्रॉपर वहाँ पर एक्शन लिया जा रहा है और दोसियों को सजा दिया जा रहा है यह समस्या आज की नहीं समस्या है मैं चेर्मेन था नेशनल कमिशन फार सेडूल कास्ट और सेडूल ट्राइब का मैं चेर्मेन रह चुका हूँ मैं जानता हूँ कि एक कम्प्लिकेसी क्या है ट्राइबल्स के लैंड के बारे में जो आज तक हमारे अहाँ पैरा मीटर से अवनीजे सवस्ती अवनीजे सवस्ती यह जो बार बार आरूप लगते इस मोर्चे पर सरकार कैसे निपटेगी आप ठीक है आप आर्टिक मोर्चे प बोलने दीजे मिरे पाफ वैसे भी वक्त कमी है बोलिए सर जी मैं दीपक एक बात सावाच कर रहा हूं जो पत्रकारों ने चहा पत्रकार और विपक्ष दोनों कि बिलकुल यह अधिकार नहीं करता है उनका कि चोटी से चोटी चोटी से चोटी से चोटी को सामने लाएं उनका धर्म नहीं है बिलकुल मैं इसमें कहीं कोई लेकिन जब व्यक्ति व्यक्तिगत एजेंडे से या किसी पूर्वगे के कारण पूर्वगे के कारण अगर कोई सवाल उठाता है नियत पर शक करता है तब दिक्कत होती है जैसे कि मैं उधारन देता हूं ट को अमेरिका ने ये का अमेरिका ने ये का अमेरिका ने ये का दूसरी बार की चर्चा नहीं की तो नियत पर किसकी शक किया जाना चाहिए इन लोगों की सुनी चोपड़ा जैसे लोगों की इन जैसे लोगों की नियत पर शक करिया जाना चाहिए अगर वास्तों में सरकार की कोई कमी है गलती है निश्चित रूप से सामने लाएं और भरपूर तरीके से सामने लाएं वही आप देते हैं अपने पोस्टर में तो मुझे शक अला है कि आपके कहा से जुड़े हुँंग और ये हमने ने दी थी ये आपके किस्मीर ने है उन्हें लेखा मिल गया मिल गया मिल गया आपको ना है अब लेंदू आपका वो गई है आपके अलाई से पोटो यह ले रहे थे जूट मत बोज़ें इस पर करेंगे इस पर इस पर इस मुद्धे पर भी बहस करेंगे फिलाल आज आज पचास दिन की बात कर रहे हैं सरकार की चुनौतियों की बात कर रहे हैं अमनेंदू जी एक मजबूत में पक्षकब देखने को मिलेगा हमें देखे दीबक जी बात यह है कि बार बार जो है दो हयार बाइस तक किसानों की आए दूगनी करने की बात की जा रही है लेकिन बजच हमारा खामोश है किसानों के मसले पे कुछ नहीं बोलता बजच हमारा कैसे दूगनी होगी यह पता नहीं सरकार के ही जो आखले हैं वो बताते हैं कि किसानों की आया की बड़ोतर ही जो है वो पिछले पांस सालों में 0.44 परसेंट रही है यानि अथा प्रिश्चत से भी कम रही है आप कैसे दूगनी कर लेंगे पता नहीं दूसी परी समझ सहा इस सरकार की यह है कि सरकार के पास कोई अर्फशास्ती नहीं है पूरे मंत्र मंझल में जो अर्फशास्ती है भी हाला आदि विचरशास्त का है कि अगर सरकार के अंदर अर्थ शास्ती ही नहीं होगा तो कैसे पांच ट्रीन डॉलर की आर्थवस्ता बनेगी मेरी समस्य परें ठीक है सर्, ओके इसी नोट पर हम कड़क सवाल का जवाब ले लेते हैं फटाफट से, हमने अज अपनी देश की जनता से पूझा था, क्या मोधी सरकार 2 न्यू इंडिया बनाने की सही रापर है, आपका जवाब आजुका है, देख लेते हैं, कितने लोग क्या रहे हैं, 59% ल कश्मीर में एक सोची समझी नीती सरकार की पहले भी रही है, एक strong arm tactics है उनकी, कुदरती बात है, वो होनी भी चाहिए, जो भारत की sovereignty को challenge करें, उसको tackle वैसे ही किया जाना चाहिए, जवाब वैसा ही होना चाहिए इस सरकार ने ये पहल ये अच्छी की और आते ही सबसे पहला जो फैतला हुआ किसानों के सम्मान विद्धी सबके लिए कर दी गई, और भी फैसले ऐसे हुए, जिस से ऐसा लगा कि सरकार जिस काखागा में है, वो का उसके लिए बहुत महत्पूर्ण है, किसान है, उसमें क अच्छी के लिए है, बहुत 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 बहु झाल झाल